हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं इंडियन बैंक की भद्वासिया शाका में आज सुबा करीब साड़े दस बचे धुआ निकलते देख लोगोंने सूचना दी उन्होंने पहले स्वयम के स्थर पर आग बुझाने का प्रयास किया लेकिन धुआ अधिक होने के कारण अंदर प्रवेश करना मुशकिल हो रहा था इस पर नागोरी गेट अगनी शमन केंदर की दो दमकले लेकर फायर मैन शेलेंदर सिंग, प्रवीन सिंग, अनुबंदित दमकल कर्मी राहूल एवं उत्तम वहां पहुचे सूचना पर बैंक मैनेजर भी वहां आ गए, तब बैंक का ताला खोल कर अंदर प्रवेश किया जा सका ताला खोलने तक आग पूरे बैंक को चपेट में ले चुकी थी, आग की लप्टे वधुए से भरे बैंक में कुछ नजर नहीं आ रहा था दमकल कर्मियों ने पानी की पोचारे डाल कर आग पर काबू पाया, इसके लिए करीब आदा घंटे तक कड़ी मशकत करनी पड़ी आग से बैंक का पूरा फ़रनीचर, कंप्यूटर सेट, एसी और वायरिंग जल का नश्ट हो गया आग लगने का अरंबिक कारण एसी अस्वा विजली के तारों में शौर्ट सार्किट होना बताया गया है आग से लाखों का नुकसान हो गया, आग के कारण कंप्यूटर एसी सहित फ़रनीचर जला है बैंक शाका में आग लगते ही इसके बार बड़ी संख्या में लोग इकत्रित हो गए जागरुक टीबी के लिए जोदपुर से मुकेश शीमर की रिपोर्ट